हेलो दोस्तों, नमस्कार। भोजपुरी कल्चर के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम किसी भोजपुरी एक्ट्रेस, भोजपुरी फिल्म या भोजपुरी सिनेमा से जुड़ी हुई किसी भी चीज़ के बारे में जानकारी नहीं देने जा रहे हैं, लेकिन आज जो हम जानकारी दे रहे हैं, जिसके बारे में जानकारी दे रहे हैं, वो भोजपुरी परिवार से निकली हुई लड़की हैं जो कि आज विश्व के इस पटल पे भोजपुरी का नाम रोशन कर रही हैं। तो चलिए बताते हैं इस लड़की का क्या नाम है। तो इस लड़की का नाम है मनीषा रानी, जो कि आजकल bigg boss में छाई हुई हैं। Bigg boss में बहुत अच्छा ये परफॉर्म कर रही हैं। और इस वीडियो में हम मनीषा रानी के बारे में सारी जानकारी देंगे। मनीषा रानी का जन्म कहाँ हुआ है, इनकी शिक्षा कहाँ हुई है, इनके माता पिता भाई बहन की जानकारी और इनका कैरियर कैसे शुरू हुआ इत्यादि की पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो शुरू करते हैं। मनीषा रानी एक भारतीय डांसर और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं। आपने उन्हें वीडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म खासकर टिकटॉक और यूट्यूब पर देखे होंगे। उन्होंने शादियों में वेट्रेस और बैकग्राउंड डांसर के रूप में शुरुआत की थी, लेकिन अब इस खूबसूरत बिहारी लड़की ने इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में अपनी जगह पक्की कर ली है। आइए जानते हैं उनके बारे में। तो मनीषा रानी की जो हाइट है वो है 5 फीट 3 इंच, वज़न लगभग 50 किलोग्राम है और बालों का रंग काला है, हल्का सुनहरा है और त्वचा का रंग गोरा है। मनीषा रानी की जो पेशेवर ज़िंदगी है वो कुछ इस तरीके से है, मतलब करियर क्या है उनका कुछ इस तरीके से है। इन्होंने डांस इंडिया डांस सीजन 2015 में भाग लिया था और इनका पेशा जो है वो है सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, डांसर हैं और टीवी की अभिनेत्री भी हैं। इन्होंने सीरियल में भी काम किया हुआ है। इनकी जो टीवी पर डेब्यू हुई थी वो एक सीरियल से हुई थी जिसका नाम है गुड़िया हमारी सब पे भारी। और OTT पर डेब्यू इनका bigg boss सीजन 2023 में हुआ है, जो कि एक प्रतियोगी के रूप में वो दिखाई दे रही हैं और फिलहाल bigg boss के परिवार में बनी हुई हैं। और देखते हैं कहाँ तक इनका सफ़र रहता है। हम आशा करेंगे कि ये bigg boss को फाइनल में जाएं और फाइनल को जीते और भोजपुरी इंडस्ट्री, भोजपुरी का नाम रोशन करें। और इनको कुछ पुरस्कार भी मिले हुए हैं, जैसे कि ACE influencer और बिजनेस अवार्ड 2022 में मिला हुआ है और रेडियो अड्डा एक्सीलेंस अवार्ड 2022 में सर्वश्रेष्ठ इन्फ्लुएंसर और इंटरटेनर का पुरस्कार मिला हुआ है। अब बात करते हैं मनीषा रानी के व्यक्तिगत जीवन की। तो इनका पूरा नाम है मनीषा रानी। इनका जो निक नेम है वो है स्वीटी, रानी या मीनू।
इनका जन्म हुआ है 9 जून 1997 को। इनकी उम्र फ़िलहाल 26 साल की है। इनका जन्म स्थान है मुंगेर, जो कि बिहार में आता है। एक ज़िला है मुंगेर बिहार में, तो वहाँ पे इनका जन्म हुआ है। इनकी राशि कन्या है। राष्ट्रीयता तो ये भारतीय ही हैं, हिंदू धर्म है और इन्होंने टैटू भी अपने शरीर पे बनवाए हुए हैं। अब बात करते हैं मनीषा रानी की शिक्षा की। तो इनकी जो प्रारंभिक शिक्षा हुई है वो है मुंगेर के निजी स्कूल में हुई है और इन्होंने वाणिज्य में मतलब कॉमर्स में ग्रेजुएशन किया हुआ है। manisha rani की फैमिली के बारे में बात करें तो इनके पिता का नाम है मनोज कुमार। इनके दो भाई हैं और एक बहन है। अभी इनकी शादी नहीं हुई है। मनीषा रानी की bigg boss OTT किस तरीके से हुई? मनीषा रानी वर्तमान में bigg boss OTT 2 की प्रतियोगी हैं और शो में वे अपने प्रदर्शन से लोगों का दिल जीत रही हैं, लोग उन्हें वोट कर रहे हैं और फिलहाल वो bigg boss OTT 2 में बनी हुई हैं। बिहार के मुंगेर ज़िले के रहने वाली मनीषा, लेकिन उनका जो पालन पोषण हुआ है वह दरभंगा में हुआ है और जैसा कि मैंने बताया है कि उन्होंने ग्रेजुएशन करी हुई है। मनीषा रानी का अपना ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट है और यूट्यूब चैनल भी है, जो कि आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं। अब बात करते हैं मनीषा रानी की जो निजी कहानी है, जो उनकी लाइफ स्टोरी है वो क्या है। तो मनीषा रानी का रुझान बचपन से ही डांस और अभिनय की ओर था। वह स्थानीय समारोहों में नियमित रूप से प्रतिस्पर्धा करती रहती थी और शीर्ष स्थान हासिल करती थी। मनीषा जब 5वीं कक्षा में पढ़ती थी तब उनके माता पिता अलग हो गए। बाद में वह अपने भाई बहनों के साथ अपने पिता के साथ रहने लगी थी। मनीषा जब 12वीं कक्षा में पढ़ती थी तो वह reality show dance India dance में भाग लेना चाहती थी, लेकिन उनके पिता इसके लिए तैयार नहीं थे। और कई बार कोशिश करने के बाद और अपने पिता को समझाने की कोशिश की इन्होंने, लेकिन वो असफल रही। और इसकी वजह से मुंगेर की यह लड़की अपने पिता के लिए एक पत्र छोड़कर कोलकाता के लिए रवाना हो गई और ट्रेन के द्वारा वो कोलकाता चली गई। बड़ी ही परिस्थितियों में, विषम परिस्थितियों में वहाँ पहुँची और इस घटना के कारण उनके पिता ने करीब एक साल तक उनसे बात भी नहीं की। और ये जो जानकारी है ये उन्होंने एक इंटरव्यू में दी थी और ये जानकारी हम आपको बता रहे हैं। कोलकाता में मनीषा को काफ़ी संघर्ष करना पड़ा। वह शादियों में वेट्रेस और बैकग्राउंड डांसर के तौर पर काम करती थी और उनको जो पैसे मिलते थे वो करीब 500 रुपये प्रतिदिन ही था, मतलब 500 रुपये वो एक दिन के लिए कमाती थी। और इसलिए उन्होंने बिहार और कोलकाता में ग्रामीण कार्यक्रमों के प्रस्ताव को स्वीकार शुरू कर दिया। ये सभी लोग ये जो इनको मिलते थे लिंक जो मिलते थे वो मोंटी नाम के शख्स के द्वारा मिलते थे और ये उन कार्यक्रमों में एंटरटेन करती थी और फिर पैसे कमाने लगी। और इसके बाद क्या हुआ कि धीरे धीरे वो टिकटॉक पे जो वीडियो प्लेटफॉर्म है वहाँ पे इन्होंने बहुत सारे वीडियो बनाए, लेकिन टिकटॉक बंद होने के बाद फिर उन्होंने इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब पे बनाना शुरू कर दिया। इंस्टाग्राम के बाद फिर लॉकडाउन का समय आ गया, जिससे वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इनको परेशानी हुई और टिकटॉक से इन्होंने काफ़ी ज़्यादा लोकप्रियता हासिल करी, लोगों ने उन्हें बहुत पसंद किया और कुछ समय बाद इनको गुड़िया हमारी सब पे भारी में रोल भी मिल गया। और अब जाकर के मनीषा रानी भोजपुरी इंडस्ट्री की, भोजपुरी समाज की एक लड़की हैं जो कि bigg boss में गई हैं और भोजपुरी का नाम रोशन कर रही हैं। और हम कामना करेंगे कि मनीषा रानी यूं ही आगे बढ़ती रहें और अपना नाम और भोजपुरी का नाम आगे रोशन करती रहें। फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।